अरे मुझे कोई बाहर निकालो मैं बहुत दुखी हूँ कोई मेरी सुनता है मुझे बाहर निकालो मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ कोई तो होगा मेरी सुनने वाला मुझे बाहर निकालो अरे भाई कोन हो तुम कहा हो मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रहे हो मुझे किसी तांत्रिक ने मंत्र विध्याद्वारा मटके में बंद करके जमीन में गाड़ दिया है परन्तु तुम हो कहाँ भाई मैं तुम्हे वो स्थान बताता हूं थोड़ा आगे चलो थोड़ा ओर आगे थोड़ा सा ओर आगे बस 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 यहीं हूँ मैं तुम मुझे खोद कर बाहर निकालो हाँ भाई अभी निकालता हूं कर तो अरे भाई जरा इसका कपड़ा तो खोलो और मुझे बाहर निकालो अगर मैं इसकी सहायता करूँ तो यह मेरा जीवन बराबारी रहेगा और मेरी सहायता भी करेगा वो सकता है फिर मुझे कोई अनधन की जरूरत ही ना रहे अरे भाई आखिर की सोच में डूब गए हो जरा इसका कपड़ा तो हटाओ मैं आपको बाहर क्यों निकालू और इसे मुझे क्या लाब होगा मैं आपको बहुत धन्दूगा आप तो इस मटके में बंद हो तो मुझे धन कहां से मिलेगा मैं तुमें सच में धन्दूगा मेरे पास धन की गठरी थी जो मैंने उस तांत्रिक के आने से पहले ही सुरक्षित स्थान पे छुपा दी थी मैं आप पर विश्वास क्यों करूँ आप बाहर आकर अपने वचन से बदल भी तो सकते हो मैं मटके का धकन तो खोल दूँगा तुम पहले मुझे वचन दो कि तुमें बाहर आकर मुझे धन अवश्य दोगे मैं वचन से नहीं हटूँगा पहले मटके का मुझे तो खोलो आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं आपका ये उपकार कभी नहीं भूलूँगा अब आप मुझे अपने वचन के अनुसार मुझे धन देने की कृपा करें हाँ हाँ क्यों नहीं चलो मैं आपको धन दे देता हूँ हाँ हाँ अुह कि अख मेरे कि अभी रड़ा बुट रड़ भुटने विए रड़ा भुटने विए भुटने विए भुटने अभाने विए पाद। अभी और कितना आग्ये चलना पड़ेगा कहीं आप मुझे धन के भवरजाल में फसाना तो नहीं चाते नहीं नहीं वो रहा स्थान वहां है यह रहा स्थान यहां से खोदो लो भाई यह रही गट्री निकालो धन रुको भाई तुम्हारी तो इच्छा पूर्ण हो गई मेरी भी तो इच्छा पूर्ण करदो तुम्हारी कौन से इच्छा है बहुत जोर की भूक लगी है बैस इतनी सी बात ये लो इसमें खीर पूरी हलुआ है आज मेरी पतनी ने पृत का उद्यापन किया था मैं इसे मेरे लिए ले जा रहा था इसे तुम खा लो इसे तो मेरी पूर्टी नहीं होगी मेरे पास जो था मैं दे रहा हूँ अगर इसे भी आप अल्प मानते हैं तो आप मेरे घर चलिए तुम तो बहुत भोले हो बोजन तो मेरे लिए पर्याप्थ है घर जाने की आवशकता नहीं अरे भाई तुम कभी कहते हो भोजन कम है और कभी कहते हो भोजन प्रयाप्थ है ये मेरे तो समझ में नहीं आ रहा तुम तो अती भोले हो क्या तुम ही अभी तक ज्यात नहीं हुआ कि तुम ही मेरा भोजन हो यह खीर पूरी हल्वा तुमसे ज्यादा स्वादिश्ट नहीं हो सकता अरे भाई तुम कौन हो अब मैं तुझे खाकर अपने उदर की भूक मिटाऊंगा मैंने तुम्हारा जीवन बचाया है और तुम मुझे मारना चाहते हो यह अन्याय है शेर जीव जन्तु को मार कर अन्याय नहीं करता वो अपनी भूक मिटाता है क्योंकि वो खीर हल्वा पूरी नहीं खाता और उसी प्रैकार तुम मेरा भोजन हो शेर एक गानुमर है वह न्याय अन्याय नहीं जानता परन्तु तुम तो जानते हो ये तो तुमें पहले सोचना चाहिए था तुम दया बावना से क्यों नहीं सोचते मैंने तुमारा बला किया है बला बलाई का जमाना कहा है वो देखो उस व्रिद बेल को उसने सारी उमर अपने मालिक की भलाई ही तो की है अब ये व्रिद हो गया तो इसे घर से निकाल दिया अब ये इस वन में किसी शेर का शिकार बनेगा कहां गई इसकी भलाई हाँ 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 बैल की नहीं मैं तुमारी बात कर रहा हूं तुमारी मैं भी तो तुमें वही समझाने का पर्यास कर रहा हूं हाँ हाँ अगर तुम बैल की भलाई नहीं मानते तो उस व्रक्ष को देखो इसने ना जाने कितने लोगों को फल, फूल और शांती दी है इसके पश्चात भी तो लोग इसे काट कर ले गए इसने भी तो प्रोपकार किया था अब तो मुझसे भूख और सहन नहीं होती अब तो मैं तुझे अपना बोजन बनाऊंगा ठीक है मरने वाले की अंति मिंच्छा सभी पूरी करते है तुम भी तो करोगे कहो तुम्हारी अंति मिंच्छा क्या है मैं उसे जरूर पूरा करूँगा मेरी अंति मिंच्छा यह है कि मैं किसी व्यक्ति से पूछ के यह संतूष्ट हो जाऊं कि मैंने तुम्हारा जीवन बचा करके जो बलाई का कारिये किया है वह न्याई पूर्ण है या नहीं है अगर वह कह देगा कि मैंने तुम्हारा जीवन बचा कर अच्छा नहीं किया तो तुम मुझे खा लेना अच्छा ठीक है परंदू तुम मेरे साथ इस रूप में नहीं उसी व्यक्ति के रूप में आओ तुम उसे कहोगे कि ये धन मेरा है मैं लेना जाता हूँ मैं कहूंगा कि ये धन मेरा है मैं लेना जाता हूँ अच्छा ठीक है तो फिर चलो क्यूं देर कर रहे हो चलो तो अच्छा है कर दो कर दो कर दो कर दूआ है पुछ पुछ भुछ भुछ बलिफ क्रक्ष्छ। कुछ हाथ लगा अरे कुछ नहीं हाथ लगा अरे कोई सिकारी नहीं मिला चलो और देखते हैं कर दोagne कोकी जब जहीं मिला खुछ मिला ऑाल कुछ ज्याल अरे कि वहाला चाल हो 25 अखला अराओ कर दो बालग युल नह रो अई लुकाव कर दो बालग बालग का आए लुछ है कुछ शिकार किया भाई अरे भाई शिकार तो कोई मिलाई नहीं करता कैसे तुमने कोई शिकार किया क्या हाँ भाई मैंने तो दो शिकार किया है और संध्या भी होने वाली है भाई हम दोनों तुम्हारे लिए शिकार ढूंड लेते हैं अगर मिल गया तो ठीक है नहीं तो मेरे पास दो शिकार है एक तुम ले जाना ये खम ले लेंगे ठीक है चलो हम चलते हैं चलो भई, अरे रुपो, वो देखो सादू जी आ रहे हैं परणाम गुरु देव, खुश रहो बच्चा संध्या होने वाली है, इस वक्त बन में क्या कर रहे हो ज्यात है, जंगल में जंगली जानवर बहुत है महात्मा जी, एक शिकार करना है, फिर चले जाएंगे शिकार, छी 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 छी, इतना धोर पाप कर रहे हो आप जानवर को मारना एक पाप है महात्मान, अगर शिकार नहीं करूंगा, तो बच्चे को पालन पोसन कैसे करूंगा क्या सभी प्राणी तुम्हारे जैसे बच्चों का पालन पोसन करते है महात्मान, सभी तो नहीं करते अरे मानाओ, आपको ग्यात है, जीओ को मारना कितना घोर पाप है अरे मेरी बाद घ्यान से सुनो मानाव में मानावता नहीं तो मानाव जीवन है पेकार, सारे वे दूका ये सार मानाव में मानावता नहीं तो मानाव जीवन है पेकार, सारे वे दूका ये खार मानाव में उनकी भी होती संतान लेकिन इतना ज्यान नहीं जो कर सके हर की पहचान, कर सके हर की पहचान बिनाहरी के जाने बंदेतन तेरा धरती के भार सारे वे दूका ये सार मानाव में मानावता नहीं तो मानाव जीवन है पेकार, सारे वे दूका ये खार मानाव में लाग चोरासी भोग के मिलता ये मानुष का सुनतरतन दाख चोरासी भोग के मिलता ये मानुष का सुन्दर्तन दया धरम दिन गर्त है बंदे तेरा ये मानव जीवन इश्वर ने भेजा है तुझ को करने सब जीवों से प्यार सारे वे दों का ये सार मानव में मानव का जीटो मानव जीवन है देखा सारे वे दों का ये सार मान जबने एक ही रंग है खून का सब में एक ही सब जीवों में का ये सब का मालिक बंदे फिर कैसा तुझ को अभिमान सब को गले से लगाना बंदे तोड़िद सारे तु अहंकार सारे वे दों का ये सार मानव में मानव तन जीटो मानव जीवन है देखा सारे वे दों का ये सार मानव जीव मानव जीव जितना पेमी करेगा सबसे इतना ही सुख पाएगा जितना पेमी करेगा सबसे इतना ही सुख पाएगा दुख देगा जो औरों को तो तू पापी कहलाएगा तू पापी कहलाएगा रूकम सिंग भीरानी कहे तू जीवन को ले अब सवार सारे वे भोका ये सार हमें माफ करना महात्मन हम तो मुर्कता वश ये पाप कर रहे थे आज से मैं कोई पाप नहीं करूँगा जानवारों को रक्षा करूँगा हमें शमा कर दे गुर्देव जाओ बच्चा शमा किया हमें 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 कान शमा कर दो मुर्देव कर दो में हमें चाहिए कर दो भीरा से जाते हमें वो महात्मन आ रही है उनसे पूछ लेते हैं चलो फिर पूछो प्रणाम महात्मन खुश रहो बच्चा प्रणाम महात्मन महात्मन हमारी एक संका का समाधान कीजिए हाँ हाँ बोलिए आपको क्या संका है महात्मन ये धन मेरा है परंतु ये कहते हैं ये धन मेरा है नहीं महात्मन ये धन तो मेरा ही है ये तो जूट बोल रहे है नहीं महात्मन ये जूट बोल रहे है ये धन मेरा है नहीं महात्मन मैं सत्य कह रहा हूँ ये धन तो मेरा ही है ये धन के लालच में आके जूट बोल रहा है नहीं महात्मन ये धन मेरा है ये जूट बोल रहा है महात्मन आप मुझसे कोई भी वचन ले सकते हैं ये मेरा है महात्मन मैं सत्य कह रहा हूँ ये धन मेरा है नहीं महात्मन मैं सत्य कह रहा हूँ ये जूट बोल रहे है ये धन के लालचवश आकर ऐसा जूट बोल रहे है महत्मन यह धन तो मेरा ही है इनसे पूछो पूछो इनसे जब इनोंने मुझे मटके से बाहर निकाला था तो ये धन किसके पास था पूछिये पूछिये इनसे पूछिए महात्मन आप इन से नहीं महात्मन ये जूट बोल रहे है इतना बड़ा व्यक्ति मटके में कैसे आ सकता है महात्मन आप ही बताएं ये जूट बोल रहा है महात्मन मेरी बात पर आप यकीन कीजिए नहीं महात्मन, मैं तो सत्य ही कह रहा हूँ, जूर तो ये बोल रहे हैं, मैं तो मटके में ही था, ये धन तो मेरा ही है महात्मन, हमारा न्याए कीजिए नहीं, तुम सत्य नहीं कह रहें, ये सत्य कह रहा है, इतना बड़ा व्यक्ति, मटके में कैसे आ सकता है नहीं महात्मन, आप अन्याए कर रहे हैं, आप जड़ा मटका लाइए, मैं उसमें आपको प्रवेश करके दिखाऊंगा, तब तो आपको यकीन हो जाएगा, कि मेरी बाते सत्य है और ये व्यक्ति जूट बोल रहा है यदि तुम इस मटके में प्रवेश कर गए, तो ये धन तुम्हारा जाके दिखाओ मटके में लो जल्दी से इस कपड़े से मटके का मुँ बान दो महात्मन आप धन्य है, महात्मन सादुओं ने हमेशा मानव का कल्यान किया है यह मैंने आज तक सुना ही था, परन्तु आज मैं अपनी आखों से देख रहा हूँ महात्मन यह आपको मालुम कैसे हुआ कि यह राक्सस था कि जब इसने परनाम किया था, उसी वाक्त मुझे ग्यात हो गया था यह राक्सस है परनाम महात्मन खुशर हो वच्चा आप धन लेके और इस मटके को किसी सुरक्षित जगह में गार देना जो आदेश कर दो कर दो कर दो